हेलो फ्रेंड्स, अक्सर हम स्नाकिंग के लिए ऐसे ओप्षिन्स धूनते हैं, जो विदाउट ओइल बन जाएं, याने की जो बहुत हेल्दी भी हो और बहुत टेस्टी भी हो आज की हमारी रेसिपी है कैशू चिकपी सैलड, जो फुल अफ प्रोटीन्स, फाइबर, आयन, कैल्शियम और विटामिन्स है तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे पहले हम लेंगे एक कप बॉइल चिकपी स, इन्हें हमने 7-8 गंटे सोग करके रखा था और फिर इसे बॉइल कर लिया आधा कप कैशू याने की काजू जिसे हमने 2 गंटे सोग करके रखा था दो स्पून इमली की घट्टी मिठी चट्नी अब एक बड़े बॉइल में डालेंगे बॉइल चने, काजू और इमली की चट्नी अब इसमें डालेंगे आदा चमच सेका हुआ जीरा पाउडर, आदा चमच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वादू नसार और आदा चमच गरम मसाला अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इमली और सारे मसाले, चना और काजू पे अच्छे से कोट हो जाएं तो आप इस कैशू चिकपी सैलेट को लंच में एज़ा साइड डिश भी खा सकते हैं या फिर इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी ले सकते हैं देखिए चना और काजू अच्छे से कोट हो चुके हैं तो बस तयार है हमारा कैशू चिकपी सैलेट अब हम इसे सव कर देते हैं तो अगर आपको यह रेसिपे पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग रेसिपे के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फॉर वाचिंग